अगर आपने बिहार शिक्षक भर्ती में परीक्षा दी है तो आपके लिए अभी अभी दो बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। जी हाँ, क्योंकि BPSC ने अभी अभी लगातार दो नए बड़े नोटिस जारी कर दिए हैं और इस नोटिस के अनुसार ये काम करना आपको बहुत ही ज़रूरी है और तुरंत। जी हाँ, तो वीडियो को लाइक और BPSC की हर एक लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पहला नोटिस बिहार लोक सेवा आयोग, आज की तारीख 28 आठ 2023, अभी अभी ये 10 बजे रात को नोटिस जारी किया गया है और ये नोटिस संबंधित है कक्षा 9 और 10 एवं 11 और 12 माध्यमिक और उच्च माध्यमिक अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन से संबंधित। रुकिएगा, अभी अगली जो अपडेट है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। बताया गया है कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो 4 सितंबर से 12 सितंबर 2023 के बीच में करवाया जाएगा और ऑनलाइन आवेदन करते समय जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किए वही यहाँ पर प्रमाण पत्र होने चाहिए। ये भी बताया गया है कि राज्य के बाहर जैसे यूपी या अन्य किसी राज्य के जो अभ्यर्थी हैं उनका जो दस्तावेज सत्यापन है वो पटना के मुख्यालय में कराया जाएगा। तो निर्धारित समय पर अपना दस्तावेज सत्यापन अवधि के अंदर जरूर करवा लें, अन्यथा आप आगे भर्ती में शामिल नहीं हो पाएंगे। वहीं पर दूसरा नोटिस जारी किया गया बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से ही, 28 आठ 2023 की तारीख है और ये भी संबंधित है कक्षा 9 से 10 यानी माध्यमिक, 11वीं 12वीं यानी उच्च माध्यमिक शिक्षक भर्ती से संबंधित। लेकिन यह संबंधित है दिव्यांगता प्रमाण पत्र। जो ऐसे अभ्यर्थी हैं जो दिव्यांग हैं, जिन्होंने इसके लिए आवेदन किया है, उन अभ्यर्थियों से संबंधित ये नोटिस है। बताया गया है कि इन अभ्यर्थियों के यानी कि दिव्यांग अभ्यर्थियों का जो मेडिकल है वो ग्यारह एक सितंबर से 8 सितंबर 2023 तक जिला स्तर पर गठित मेडिकल बोर्ड द्वारा अभ्यर्थियों द्वारा समर्पित जो दिव्यांग प्रमाण पत्र है उसके आधार पर आपकी दिव्यांगता की जांच की जाएगी। यदि विशेष कारणों से दिव्यांगता की जांच जिला स्तर पर गठित मेडिकल बोर्ड से संभव नहीं होती है तो ऐसी स्थिति में दिव्यांग अभ्यर्थी को आईजीआईएमएस या पीएमसीएच में अग्रसारित कर दिया जाएगा। अगर आप राज्य के बाहर के अभ्यर्थी हैं और दिव्यांग प्रमाण पत्र जांच करवाना है तो आपको पटना के आईजीआईएमएस और पीएमसीएच में ही जाना पड़ेगा, जिले स्तर में आपको नहीं जाना है। तो ये जो दिव्यांग अभ्यर्थी हैं वो सभी 1 सितंबर से 8 सितंबर के बीच में अपने जो प्रमाण पत्र है उनके दस्तावेज जो हैं उसका सत्यापन अवश्य करवा लें। तो दो महत्वपूर्ण नोटिस अभी अभी आए हैं। उम्मीद आपको पसंद आई होगी अपडेट, इसलिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।